दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को मिली सुप्रीम कोर्ट से अंतरिम जमानत। कोर्ट ने उन्हें एक जून तक के लिए जमानत दी है। आपको बता दें कि ईडी ने केजरीवाल को 21 मार्च को उनके घर से गिरफ्तार किया था और तिहाड़ जेल भेज दिया था। उन्हें ये सज़ा दिल्ली में शराब नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मिली है। अरविंद केजरीवाल के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कोर्ट से 5 जून तक की जमानत की मांग की थी, लेकिन कोर्ट ने 1 जून तक की जमानत दे दी है। 2 जून को उन्हें वापस जेल भेजने और जांच में सहयोग की बात करते हुए उन्हें ये अंतरिम जमानत दी गई है। कोर्ट ने कहा कि अरविंद केजरीवाल का पिछला ना कोई आपराधिक रिकॉर्ड है और वे दिल्ली के सीएम होने के साथ ही साथ एक राष्ट्रीय दल के नेता भी हैं। हालांकि उन पर कई गंभीर आरोप लगे हैं, लेकिन उन पर अभी तक किसी तरह के आरोप साबित नहीं हुए हैं और वे समाज के लिए किसी तरह से खतरा भी नहीं है। साथ ही इस मामले में केजरीवाल की तरफ से गिरफ्तारी की वैधता और वैधानिकता को चुनौती भी दी गई है, जिस पर फैसला आना बाकी है।
चुनाव में प्रचार करने का मौका मिला। मैं देश के करोड़ों करोड़ों लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। उन्होंने अपनी दुआएं भेजी, उन्होंने अपना आशीर्वाद भेजा, जिसकी वजह से आज मैं जनता के बीच में वापस आया हूं। और मैं हनुमान जी का उनकी वंदना करता हूं, उनके चरणों में वंदना करता हूं, जिनके आशीर्वाद से आज मैं जेल से बाहर आया हूं। हमें सबको मिलके आज देश बहुत तानाशाही के दौर से गुजर रहा है। हमारा देश चार हजार साल से ज्यादा पुराना है। हमारा देश महान देश है, लेकिन जब जब इस देश पे किसी ने भी तानाशाही करने की कोशिश की, लोगों ने उसे कभी बर्दाश्त नहीं किया। आज देश तानाशाही के दौर से गुजर रहा है। मैं तन मन धन से उसके खिलाफ संघर्ष कर रहा हूं, पर 140 करोड़ लोगों को मिलकर इस तानाशाही को हराना होगा। मैं लोगों से अपील करता हूं कि हमें सबको मिलकर देश को बचाना है। कल सुबह 11 बजे हनुमान जी का आशीर्वाद लेने के लिए हम सब लोग हनुमान मंदिर जाएंगे कनॉट प्लेस में। मैं सभी लोगों से अपील करता हूं कि सब लोग आएं, सब लोग हनुमान जी का आशीर्वाद लेंगे। और एक बजे <coughs> पार्टी ऑफिस जाएंगे, पार्टी ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। और कल शायद साउथ दिल्ली में रोड शो है, उस रोड शो में पार्टिसिपेट करूंगा भगवंत मान साहब के साथ। Thank you.
इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए केजरीवाल को एक जून तक अंतरिम जमानत पर रिहा किया गया है। खास बात यह है कि उनके चुनाव प्रचार के मुद्दे पर कोर्ट ने किसी तरह की रोक टोक नहीं लगाई है, यानी केजरीवाल चुनाव प्रचार खुलकर कर सकते हैं। हालाँकि 2 जून को तिहाड़ में उनकी वापसी निश्चित है। ADNEWS Mumbai.